तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज के आनिकी 27 अपरिल के इंपोर्टेंट करेंट अफेर्स को तो इस प्रश्ण में आपसे पूछ रहे हैं अभी हाली में नैसकॉम के नए चेर परसन कौन बने हैं तो आंसर होगा अनन्त माहिश्वरी तो सूचना प्रद्योग्य के यानि के आईटी कंपनियों के संगठन नैसकॉम के अगले चेर में के रूप में अभी माइक्रोसॉफ्ट इंडिया के जो अध्यक्ष हैं अनन्त माहिश्वरी इनको चुना गया है वे किन की जगे लेंगे क्रिश्टन रामानुजम की इनके अलावा कॉग्निजेंट इंडिया के जो CMD है राजेश नामबियार उनको वाइस चेर्मेन बनाया गया है 2023-2024 के लिए अच्छा नैसकॉम की फुल फॉर्म क्या होती है इस था अपना होती 1988 में और मुख्याले इसका मिलेगा आपको नोईडा में अभी CA टायर कंपनी है उसके MDCO बने थे अनप बनर जी TCS के CEO बने थे के करतिवासन और SOCM के नए अद्देख्ष कौन बने थे अजेशे सिंग बने थे तो थोड़ सा कनफ्यूज मत होना नैसकॉम के बन गए है अनन्त माहिश्वरी और SOCM के कौन है अजे सिंग है बढ़ते आगे चलिए फिर बताईए अभी हाली में T20 किर्केट में सबसे तेज 200 विकेट लेने वाले गेंदबाज कौन बन गए तो आंसर होगा शाहिन अफ्रीदी तो पाकिस्तान के तेज गेंदबाज है शाहिन अफरीदी जो अभी T20 की रिकेट में सबसे तेज 200 विकेट लेने वाले गेंदबाज बन गए उन्होंने अपने 183 वे T20 मैच में ये उपलब्दी हासिल की है उन्होंने इस मामले में कागिसो रबाडा को पीछे छोड़ दिया जिन्होंने 186 वे 146 टी 20 मैच में 200 विकेट लिये थे और इसे के साथ शाहिन अफरीदी टी 20 में 200 विकेट लेने वाले सबसे युवा तेज गेंदबाज भी बन गए है बाकि आपको याद होगा अभी टी 20 किरिकेट में 300 विकेट लेने वाले पहले भारते गेंदबाज कोन बने यजुवेंद्र चहल जबकि टी 20 इंटरनेशनल किरिकेट में सरवादिक विकेट लेने वाले खिलाडी बने थे शाकिम अलहसन ये बांगलादेश के हैं और अगर आपसे पूछे कि वोमेंस टी 20 वर्ल्ड कप के इतिहास में 1000 रन बनाने वाली पहली बल्ले बाच कोन बनी सुजी बैट्स ये न्यूजिलेंड की हैं जबकि टी 20 इंटरनेशनल किरिकेट में 100 विकेट लेने वाली पहली भारतिय कोन बनी चाहे पुरूशों में बात करलो चाहे महिलाओं में तो आंसर होगा दीपती शर्मा और दुनिया में ऐसा करने वाली ये नवी प्लेयर है जबकि अभी 150 टी 20 इंटरनेशनल मेच खेलने वाली दुनिया की पहली किरिकेटर बनी थी हर्मन प्रीत कॉर्ट और आपसे पूछे कि 700 राष्टर विकेट लेने वाले पहले गेंदबाच कौन बने तो न्यूजिलेंड के टिम साउधी अभी रनजी ट्रोफिक इसने जीती सोराष्टर ने जीती है बंगाल को हरा के इरानी ट्रोफिक इसने जीती सेश भारत ने जीती है मध्य प्रदेश को हरा करके और अभी पहली महिला प्रिमेर लीग ये खिताब जीता है अंबाई इंडियांस ने किसे हराया दिल्ली कैपि सा है तो अंसरोगा अमेरिका तो सिप्प्री मतलब स्थोखोम इंटरनेशनल पीस रिसर्च ने सेन्य खर्च पर रिपोर्ट जारी की है कि 2022 में सबसे ज़्यादा सेन्य खर्च किस ने किया है तो अंसरोगा अमेरिका ने अमेरिका ने सबसे ज़्यादा अपनी सेना पर खर्च किया है पूरे वर्ड का 39% सेन्य खर्च किया है इसने दूसरे नमबर पर चाइना है तीसरे नमबर पर रशिया है तो चोथे नमबर पर भारत है भारत ने कितना किया 81.4 billion डॉलर जो कि 2021 के तुल्ला में 6 परतिशत जादा है और अगर continent के हिसाब से बात करें कि 2022 में किस महाद्वीप में सबसे जादा सेन्य खर्च हुआ तो obviously बात है यूरोप में ही हुआ आओगा जो कि पिछले साल युद्ध जो हुआ था रश्या और युक्रेन के बीच में अच्छा इसी तरह से आपको याद आएगा अभी 2023 में ही सिप्री की एक रिपोर्ट आई थी और उसमें बताया था कि 2018 से लेके 2022 की अउधी में हतियारों के आयात यानि कि इंपोर्ट के मामले में टॉप पे कौन सा देश है तो आउसरों का भारत है दूसरे नंबर पे है साउध इअरप तो ये पोईंट भी ध्यान रखना कुछ इंपोर्टेंट इंडेक्सेज और रेंकिंग के बारे में आपको रिवाइस कराऊं तो एक तो वर्ल्ड हैप्पिनेस रिपोर्ट याद रखना जिसमें भारत 126 नंबर पे है तो टॉप पे फिनलेंड है वैश्विक आतंगवाद सूचकांग में टॉप पे अफगानिस्तान है तो भारत 13 वाज सबसे प्रभावित देश रहा और इंडिया जस्टिस रिपोर्ट 2022 में करनाटक टॉप पर है अभी राज्य उर्जा दक्षिता सूचकांग 2022 आया उसमें टॉप पे है आंदर प्रदेश और दुनिया के सबसे धनी शहरों की सूची आई है उसमें टॉप पर है नियॉयोर्क अचा भारत के लिए दूसरा सबसे महत्वपूर्ण निर्यात गंतव्य देश कौन सा है मतलब भारत सबस्यादा एक्सपोर्ट किसको करता है उस मामले में दूसरे स्थान पे पूछ रहे तो पहले स्थान पे तो अमेरिका है दूसरे स्थान पर United Arab अमिरात है और अगर पूछे कि भारत की किस जिले से सरवादिक व्यापार होता है या किस जिले ने सबस्यादा एक्सपोर्ट किया चलो इस प्रश्ण का उत्तर आप ही लोग दो और अभी आपने पढ़ा था जल शक्ती मंत्राले ने जल निकायो यानि कि Water Bodies की पहली गणना की है तो देश में सबसे ज़दा Water Bodies निकाय या जल स्त्रोत ये किस राज्य में है तो आंसरोगा पश्ची मंगाल में और हुरिन ग्लोबल यूनिकॉन इंडेक्स दोजल तेविस में भारत कौन से स्तान पर है तीसरे स्तान पर है पहले पर अमेरिका है दूसरे पर चाइना है और अभी देश में डिजिटल तरीके से लेंदेन करने वाले शेहरों की सूची आई जिसमें टॉप पर रहा बंगलूरू तो ये कुछ important इंडेक्से जे इनको ध्यान रखना पढ़ते आगे चलिए फिर बताईए अभी हाली में उद्योग और आंतरिक व्यापार समवर्धन विभाग के सचीव कौन बने है तो अंसर उगार राजेश कुमार सिंग तो अभी राजेश कुमार सिंग को Department for Promotion of Industry and Internal Trade का सेक्रेटरी बनाया गया है यानि कि उद्योग और आंतरिक व्यापार समवर्धन विभाग के सचीव वैसे आपको बता दू कि 2019 में उद्योगिक नीती और समवर्धन विभाग का नाम बदल कर उद्योग और आंतरिक व्यापार समवर्धन विभाग कर दिया गया बाकि अभी बांगलादेश के प्रेसिडेंट बन चुके हैं मुहमद शाहबुद्दीन अभी ओशिदी महानियंत रग ड्रग कंट्रोलर जनरल ऑफ इंडिया बने थे डॉक्टर राज्यू सिंग रगुवंची तेलंगना की पहली महिला मुख्य सचीव बनी है शांती कुमारी इनका नाम है तो ये नियूज में थे नाम इनको ध्यान रखना बढ़ते आगे चलिए फिर बताईए अभी मई 2023 में Quad Leaders Summit की मेजबानी कौन सा देश करेगा तो आंसर होगा उस्ट्रेलिया तो अभी उस्ट्रेलिया के जो परधान मंतरी है Anthony Albanese उन्होंने कहा कि आउस्ट्रेलिया अभी 24 मई 2023 को Quad Leaders Summit की मेजबानी करेगा ये बैठक Sydney में होगी और ये पहला मोका होगा जब आउस्ट्रेलिया इस सम्मिलन की मेजबानी करेगा ये इसका आयोजन करेगा और वैसे आप देखोगे तो ये Quad देशों की तीसरी बैठक होगी अच्छा Quad देशों के बीच में मालाबार exercise होती है और कई बार हम लोग पढ़ चुके हैं कि इस साल जो मालाबार exercise है उसका आयोजन ये आस्ट्रेलिया ही करेगा और आस्ट्रेलिया से ही आपको याद दिला दू दो पॉइंट और कि 2026 में जो Commonwealth Games होंगे उसका आयोजन भी उसको भी होस्ट करेगा आस्ट्रेलिया और 2032 में जो उलम्पिक होंगे Summer Olympics उसका आयोजन भी होगा आस्ट्रेलिया में उसके अलावा आपको बता दू कि 2023 में जो पंदरवा ब्रिक सम्मिलन होगा उसका आयोजन करेगा साउट अफरीका 2022 में जो कोप 27 हुआ था उसका आयोजन किया था मिश्रिन एजिप्ट में कहां पे हुआ था वो एजिप्ट के शर्म अल शेख नाम के स्थान पे 2023 में कोप 28 का आयोजन ये युनाइटेडर अब अमिरात करेगा आपको यादे अभी 2023 में सत्रवा प्रवासी भारते सम्मिलन ये इंदौर में हुआ था जिसमें चीफ कैस्ट कौन थे गुयाना के प्रसिडेंट महम्मद दर्फान 2023 में विश्व हिंदी सम्मिलन का आयोजन कहाँ पे फिजी देश में और अभी अंतरराष्टर व्यापार मेला इंटर अलपाइन 2023 का आयोजन हुआ उस्ट्रिया में लेकिन याद रखना अगर आपसे पूछे कि अंतरराष्टर पर्याटन व्यापार मेला फितूर 2023 का आयोजन का हुआ तो अंसरोगा मैडरेड स्पेन में तो ये पॉइंट्स भी ध्यान रखना बढ़ते आगे चलिए फिर बताईए किस राज्य का माना गाउं अब देश का पहला गाउं बन गया तो अंसरोगा उत्तराखंड देखो वेसे तो अभी तक ये जो माना गाउं है इसको कहा जाता था भारत का आखरी गाउं पर अभी जब प्रधान मंतरी नरेंद्र मोदी यहां पे गए तो उन्होंने कहा कि भारत का आखरी गाउं नहीं है ये बलकि ये भारत का पहला गाउं है आप तो जानते यो प्रधानमंतरी नरेंद्र मोदी को बातों से ही लोगों का दिल जीत लेते हैं कुछ करने की जरूती नहीं बढ़ती तो भारत सरकार की एक योजना भी है वाइबरेंट ग्रामीन प्रोग्राम उसके तहत इसे पहला भारते गाउं के रूप में मानेता दी गई अच्छा ये जो वाइबरेंट ग्रामीन कारेकर में इसका उग्देश्य क्या है सीमावर्ती गाउं का विकास करना और ग्राम वासियों के जीवन की गुणवत्ता में सुधार करना अच्छा वैसे उत्तराखंड को तो हम कहीं बार पढ़ चुके हैं यहाँ पे कुछ इंपोर्टेंट गाउं कुछ इंपोर्टेंट विलेजेस के हम बात करते हैं जो अक्सर न्यूज में रहते हैं जैसे कि अगर आपसे पूछा जाए देश का पहला बायो विलेज को बना तो अंसर होगा तिरिपुरा का दासपारा गाउं अगर आपसे पूछे कि देश की पहली कार्बन नियूट्रिल पंचायत कौन सी बनी तो जम्मू कश्मीर का पल्ली गाउं देश का पहला 24x7 सूर उर्जा संचालित गाउं कोन सा बना तो अंसर होगा गुजरात का मोडेरा गाउं अगर आपसे पूछे कि हर गर में आरो वाटर पहुचाने वाला पहला गाउं कोन सा है तो अंसर होगा उत्तरप्रदेश का भरतोल अगर आपसे पूछे कि देश का पहला सेनेटरी नैपकिन फ्री विलेज कौन सा बना तो आंसर होगा केरल का कुम्ब लांगी गाउं अगर आपसे पूछे कि जम्मु कश्मीर का पहला दूद गाउं कौन सा बना तो आंसर होगा जम्मु कश्मीर का जेरी गाउं और अगर आपसे पूछे की देश का पहला जिला जिसके हर गाउं में पुस्त काले है ये कौन सा बना ये जारखंड का चाम ताड़ा जिला तो ये सारे important questions से इनको ध्यान रखना आप बढ़ते आगे चलिए फिर बताईए अभी हाली में मद्य परदेश में बरखिडा पठानी का नाम बदल कर किसके नाम पे कर दिया गया तो आंसर होगा लाल भादूर शास्त्री तो अभी मद्य परदेश के बरखेड़ा पठानी का नाम बदल कर पूर्वे परदान मंत्री लाल भादूर शास्त्री के नाम पर कर दिया गया अब वैसे बात तो यहाँ पर मद्य परदेश की भी है मद्य परदेश हम कई बार डिसकस कर चुके हैं तो आज हम यहाँ पर क्या करेंगे जो भी अभी important नाम चेंज हुए हैं उनको हम revise कर लेते हैं जैसे कि अभी मुंबई के Church Gate Railway Station का नाम CD देशमुग के नाम पर रख दिया गया वे RBI के पहले भारते गवर्नर थे अभी मुगल गार्डन का नाम अमरत उद्ध्यान कर दिया गया मद्य परदेश के भुपाल के इसलाम नगर गाउं का नाम जगदीश पूर कर दिया गया और मद्य परदेश में जो पाताल पाने Railway Station उसका नाम तात्या मामा Railway Station कर दिया गया मद्य परदेश के हबीब गंज Railway Station का नाम रानी कमलापते Railway Station कर दिया गया और मद्य परदेश के भुपाल मेट्रो का नाम भोच मेट्रो कर दिया गया और राजपत का नाम करतव्यपत कर दिया गया और तिलंगना ने अपने नए सची वाले परिशर का नाम बियार अंबिडकर के नाम पे रखा, रिलवे युनिवर्सिटी आप कहलाती है गति शक्ति युनिवर्सिटी, अभी अंडमान निकोबार में माउंट हेरियट, जो की एक परियटन इस्थले उसका नाम माउंट मनिप पूर कर दिया गया, तो ये कुछ इंपोर्टेंट नाम चेंज हुए थे, नाम बदले थे, इनको ध्यान रखना बढ़ते आ गए, फिर बताईए, अभी हाली में तारेक फते का निदन हो गया, वे कौन थे, तो अंसरों का पत्त्रकार, तारेक फते, ये पाकिस्तानी कनाड पत्त्रकार थे, और अभी 73 वरस की उमर में कैंसर की वज़े से उनका निदन हो गया, उनका जन में 1949 में पाकिस्तान के आजादी के तुरन बाद हुआ था, और उन्होंने खुद को मिड नाइट चाइल्ड बताया, वे इसलामे चरमपंत और पाकिस्तानी प्रतिष्ठान के अलउचनाओं के लिए जाने जाते थे और समलेंगिक अधिकारों के समर्थक भी थे, वैसे अभी आप जानते हो पाकिस्तान के पूर्व प्रेसिडेंट परवेज मुशर्रफ का भी निदन हो गया, अभी हमने पढ़ा था पंजाब के पांच बार के मुख्य मंत्रे रहे, सिंग बादल का निदन हो गया, कुछ और पुराणे नाम अगर हम रिवाइज करें एक बार, तो देश के स्टील मैन के नाम से मशूर थे जमशेच जे इरानी इनका निदन हो गया, दुनिया के सबसे गंदे आदमी कहे जाने वाले अमोहाजी का निदन हो गया, वे इरान से थे भारते इंटरनेट के जनक का निदन हो गया उनका नाम है B.K. सिंगल और राष्टर महिला आयोग की पहली अध्यक्ष जैनती पतनायक का निदन हो गया एक रुपे की डॉक्टर के नाम से मशूर थे सुशोबन बंदो पाध्या उनका निदन हो गया भारत की पहली महिला क पानी उनका भी निदन हो गया और भारते सार्वजनिक उपकरमों के जनक इंडियन पब्लिक सेक्टर यूनेट्स के फादर कहे जाते थे डॉक्टर वी क्रश्नमूरती उनका भी निदन हो गया तो ये नाम भी ध्यान रखना चल्चा में थे इंपोर्टेंट है बढ़ते आ अमेरिकी निली बेंदापुडी को 2000 का इमिग्रेंट अचिमेंट पुरुसकार दिया गया तो ये जो पुरुसकार ये उन व्यक्तियों को माननेता देता है जो अब प्रवासियों के राश्टर के रूप में हमारी विरासत के प्रति प्रति बद्दिता और समर्पन परदश मैलकम अदिसेशिया पुरुसकार मिला और डॉक्टर नित्या अब्राहिम यंग यूरोलॉजिस्ट पुरुसकार इनको मिला अब हम कलके कर अंटरफेर्स का क्विक रिविजन करेंगे तो पहला प्रशन आपसे पूछा भी विश्व मलेरिया दिवस कब मनाया 25 अप्रेल को फिर आपसे पूछा भी अप्रेल दोजाटेविस में नाटो ने दुनिया का सबसे बड़ा साइबर रक्षा अभ्यास लॉक्ड शील्ड का आयोजन का किया एस्तोनिया में फिर आपसे पूछा भी सिड्नी किर्किट ग्राउंड ने किस महान बल्लेबाज के नाम पर गिट का अनावरन किया तो अंसरोगा सचिन तेंतुलकर और ब्रैन लारा फिर आपसे पूछा एशिया की सबसे बड़ी अंडर वाटर हैड्रो कार्बन पाइपलाइन ये कांपे स्थापित हुई असम में फिर आपसे पूछा भी प्लदार मंतरी नरेंद्र मोदी ने भारत की पहली जल मेट्रो परियोजन कहां शुरू की कोच्ची केरल में फिर आपसे पूछा भी किसे राजे ने अग्यात शवों के लिए DNA डेटाबेस बना कर इतिहास रचा हिमाचल प्रदीश फिर आपसे पूछा भी बिलबोर्ड की पहली लेटन वुमेन आप दे इयर अवाड से किसे सम्मानित किया गया शकीरा को और अग्ला प्रश ने पूछा अभी Mixed Martial Art 1 Federation के अद्धेश बने महावेर सिंग फोबार्ड फिर आपसे पूछा भी किस राजे के पांच बार के मुख्य मंतरी रहे प्रकास सिंग बादल का निदन हो गया पंजाब और अग्ला प्रश ने पूछा अपना दूसरा बारसिलोना खिताब किस ने जीता कार्लोस अलकाराजने और गाइज सेशन अच्छा लगा तो प्लीज लाइक करके शेयर जरूर कीजिएगा और चेनल पर पहली बार है तो इसे सब्सक्राइब करके पास में बैल आइकन को प्रेस जरूर कर लेना ताकि आपको सारे नोटिफिकेशन मिल सके अब हॉमवर्क प्रशन देखते हैं और सेशन अन करते हैं तो कल के वीडियो में आपसे पूछा था कि गणित के लिए एबल पुरुसकार किसे मिला तो आंसर होगा लुईस कैफर रेली को आप सभी ने प्रशन का बिल्कुल सही उतर दिया है अब ये रहा आज का आपका हॉमवर्क प्रशन कम प्रशन पुरुसक भाउँ